आप देख रहे हैं CTV INDIA NEWS। हम इस समय उपस्थित हैं यहाँ पे गौशाला बनाया गया है बैबहा मुन्नू सिंह में। तो आप देख सकते हैं गौवंश आश्रय स्थल बैबहा मुन्नू सिंह, यहाँ पे ग्राम पंचायत बैबहा मुन्नू सिंह और विकासखंडबिजुआ। ये 2018-19 में बना हुआ था और यहाँ के जो है प्रधान है विमलेश कुमारी और यहाँ के जो सचिव हैं वो देख सकते हैं सहायक विधायक जो है और देवेंद्र प्रताप सिंह हैं यहाँ के जो खंड विकास अधिकारी। तो हम आपको ये दिखाते हैं कि यहाँ पे जो जानवर यहाँ पे जो बंद है गौशाले के अंदर वो इतने भूखे और लाचार हैं। तो आप लाइव तस्वीरों में देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं और यहाँ पे जो है चारे के लिए यहाँ पे क्या-क्या व्यवस्थाएं हैं। तो अभी हमारे साथ यहाँ के जो गौशाला की देख रेख करते हैं वो लोग आ गए हैं, तो उनसे हम अभी इसको खुलवाएंगे गेट और उसके बाद में जानकारी लेंगे क्या-क्या इसमें समस्याएं रही हैं और क्या-क्या नहीं हैं। यहाँ पे गौशाला बनाया गया है, तो यहाँ पे हम जो ग्रामीण यहाँ पे लगाए गए हैं देख रेख के लिए और उनकी क्या-क्या व्यवस्थाएं हैं और वो लोग यहाँ 2018-19 में ये बना हुआ है और यहाँ पे जो इनके रहने के लिए जो व्यवस्थाएं बनाई गई हैं, आइए हम उनको लाइव तस्वीरों में दिखाते हैं कि किस तरह ये लोग अपना जो है 2018 से और आज 23 चल रहा है, लेकिन इन लोगों के लिए रहने के लिए व्यवस्थाएं जो जो बनाई गई हैं उनको हम आपको दिखाते हैं। और पहले हम इनसे जानकारी लेते हैं कि ये लोग रहते कहाँ हैं रात के समय में और जो है कितने घंटे की इनकी ड्यूटी है। पहले तो अपना नाम बताओ।
मेरा जमुना प्रसाद।
ये बताइए आप लोग रात में ड्यूटी करते हैं या दिन में?
हाँ रात में ड्यूटी है दिन में है।
अच्छा, दिन में दोनों टाइम।
हाँ दोनों टाइम।
ये बताइए आप लोग रहते कहाँ हैं?
जो वो मड़ैया परी है टान पर जंगल के पड़ोस।
अच्छा, ये हटाना पड़ा हुआ। तो आप लाइव तस्वीरों में देख सकते हैं कि यहाँ की जो है व्यवस्था इतनी ज़बरदस्त है कि यहाँ पे जो है गौशाले की जो देख रेख के लिए लगाए गए हैं। तो हम नज़दीक से आपको दिखाने की प्रयास करते हैं कि यहाँ पे जो कि जो व्यवस्था यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ जंगल के पास में ये बना हुआ है गौशाला, लेकिन यहाँ पे शेर भी, शेर की समस्याएं बनी रहती हैं और रात के समय ये लोग उस अटाने के ऊपर लेटते हैं और उसी पे जो है रात गुजारते हैं और यहाँ जो जानवर हैं उनकी देख रेख करते हैं। 140 जानवर यहाँ पे हैं, उनकी देख रेख करते हैं। और इन लोगों के लिए ना ही बाउंड्री बनी है जिससे यहाँ पे जंगल का जानवर ना आ पाए, लेकिन यहाँ पे जो है जंगल का जानवर इधर से उधर लगातार आता रहेगा। और यहाँ पे जो है व्यवस्थाएं इतनी मस्त बनाई गई हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये गुलहरिया चीनी मिल वालों के द्वारा ये बनवाया गया है ये इन लोगों के रे-, के रहने के लिए, लेकिन अभी तक इसका जो है उद्घाटन नहीं हुआ है और पता नहीं कब इन इसका उद्घाटन होगा जिससे ये लोग इसमें रह सकें। और यहाँ पे रात के समय पानी बरसता हो तब भी ये लोग उसी अटाने पे रहते हैं। <coughs> आते हैं कि जो ये बनाया गया है उन लोगों का कहना है जब तक उद्घाटन नहीं होगा तब तक आप इसके अंदर रह नहीं सकते और ना ही आप इसके अंदर जा सकते हैं, पता नहीं कब उद्घाटन ये लोग करेंगे जिससे ये लोग यहाँ पे रह सकें। और और यहाँ की जो व्यवस्थाएं हैं, प्रशासन को ये देखना चाहिए कि यहाँ पे लगातार यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो जानवर हैं, आप देख सकते हैं कि स्थिति देख सकते हैं कि कितने ये ज़बरदस्त यहाँ पे घूम रहे हैं कि आप लाइव तस्वीरों में देख सकते हैं। जानवर सब सूखे, यहाँ पे खाली सूखा भूसा इनको दिया जाता है, ना ही हरे चारे की व्यवस्था है और ना ही इनके जो है रहने के लिए जो है बढ़िया जो इनके लिए बनाया जाए वो भी नहीं। तो आप देख सकते हैं कि ये जानवर यहाँ पे घूम रहे हैं, लगातार इधर उधर घूमते रहते हैं। खाली यहाँ पे इनको भूसा के रूप में यहाँ चारा दिया जाता है, बस इनको और कुछ नहीं दिया जा रहा है। जैसा यहाँ पे कह रहे हैं कि यहाँ पे जो है इनके लिए पालिश आती है, हमको नहीं दिखाई दे रहा है कि इसमें पालिश आती होती है ये जानवर। हाँ, पचास किलो। पहले अपना नाम बताओ।
पचास किलो राविंदर सिंह।
राविंद्र सिंह।
हाँ पचास किलो डेली।
डेली आती है कि यहाँ पे इतने जानवर हैं, पचास किलो डेली आती है और हरा चारा।
हाँ डेली आती है पचास किलो। हाँ डेली आती है। हरा चारा साहब है नहीं तो हम क्या बताएँ? तब है नहीं तो व्यवस्था है साहब उसकी बात हम कर रहे हैं।
अच्छा ये बताइए, यहाँ पे जो गौशाला ये बना हुआ है, इसमें अगर जो अन्य पंचायत का कोई लेके जानवर आए,
हम्म। तो वहाँ तो को, कोई अधिकारी कर तो ढील लिया जात जानवर।
अच्छा जब अधिकारी कोई यहाँ पे फ़ोन लगाए या सेक्रेटरी फ़ोन लगाए या प्रधान फ़ोन लगाए तब आप लोग लेते हैं अंदर, उसके पहले नहीं।
हाँ हाँ और एक सौ चालीस का क्रेडिट है तो ले कैसे साहब सकी तहन।
140 का यहाँ पे जो है टारगेट रखा गया कि यहाँ पे 140 ही जानवर रखे जाएंगे और ऊपर नहीं रखे जाएंगे।
हाँ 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 जी सर।
यहाँ पे टोटल 140 हैं कि ऊपर हैं?
चा एक सौ चालीस है।
अच्छा 140 है। अच्छा आप लोग ये बताइए, इतने दिन से आप लोग यहाँ पे कर रहे हैं, 2018 में ये बना, 18-19 में, तब से आप लोग यहाँ पे ड्यूटी कर रहे हैं, लेकिन आप लोग उसी अटाने पे रहते हैं।
हम्म। और साहब का करी तो व्यवस्था नहीं तो साहब का कहाँ रही?
नहीं, आप लोग शिकायत करें कि जंगल के किनारे है।
अरे शिकायत साहब साहब कहते शिकायत करी कौन सुनाई वाला है साहब?
नहीं, आप बीडीओ है, प्रधान है, उनसे शिकायत कीजिए।
आज नहीं कोई अरे अरे वीडियो से का कहा नहीं जाते?
हाँ, क्या बोलते हैं?
कहा हैं? वही है बोलते हैं व्यवस्था हो जाए हो जाएगी बस व्यवस्था हो जाए बस।
क्या बोलते हैं? अच्छा, व्यवस्था हो जाएगी। अच्छा, आज तक हो नहीं पाई। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ज़बरदस्त ये आपको हम दिखाने का प्रयास करेंगे कि यहाँ पे जो सेक्रेटरी हैं वो भी ध्यान नहीं दे रहे, जिससे यहाँ पे जो है इन लोगों के लिए कम से कम ना ये लोग 24 घंटे की ड्यूटी करते हैं और इनको जो है सैलरी के रूप में जो भी दिया जाता हो, पाँच छः हज़ार या आठ हज़ार, कितना दिया जाता है?
छः हज़ार।
छः हज़ार मिले, बराबर मिल रहा है?
हम मिल रहा है मिलता है ना मिलते हैं।
कितने दिन से नहीं मिला?
हम मिलते नौ महीना।
नौ महीना हो गया नहीं मिला।
हाँ नहीं मिला।
अच्छा अच्छा, नौवां महीना चल रहा है, आठ पूरे महीने हो गए, लेकिन आप लोगों को सैलरी नहीं मिली।
आठ पूरे हो चुके नौवां चल रहा।
नहीं मिली।
आप परिवार कैसे चलाते हैं?
परिवार खेती बाड़ी है मजदूरी और, और लड़का बच्चा है लड़का बच्चा के वो है परिवार चला रहे हैं हम कहाँ चला रहे हैं परिवार?
नहीं, आप लोगों के यहाँ जब यहाँ से पैसा मिल नहीं रहा, आप लोगों के जो परिवार हैं, लड़का है और बीवी है, वो तो आप लोग हैं बहुत परेशान करते हुए।
अरे
हम लोग ब्याज पर ले ले पैसा अपना पेट चलाए रहे हैं।
अरे।
हाँ दादा।
ब्याज पर ले ले पैसा अपना पेट चलाए रहे हैं। जब पैसा नहीं मिल रहा तो कैसे खाइब तो है अगर हम बीमार हुई बा तो दवो कराना पड़ी है, कपड़ा लो चाहे कपड़ा लेना पड़ी है, हर काम करे के यहाँ पड़ी है। और जब नहीं मिल रहा तो का करी भैया बताओ।
नहीं, आप लोग शिकायत करो एक ही कहीं पर है ना, यहाँ के जो वीडियो है उनसे शिकायत करो।
शिकायत कैसे शिकायत करी बताओ।
और जो है कोई तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है जो लोग लगाए गए हैं उनकी समस्याएं सबसे ज़्यादा ये हैं कि उनको आठ आठ नौ नौ महीने हो गए लेकिन अभी तक सैलरी नहीं मिली है। क्यों नहीं मिली, ये प्रशासन को ध्यान देना चाहिए कि यहाँ पे जो लगाए गए हैं उनको सैलरी टाइम टाइम मिलना चाहिए। और यहाँ पे मेन चीज़ है इनको रहने के लिए जो है व्यवस्थाएं उपलब्ध कराई जाएं, जिससे ये लोग अटाने पे जो रहते हैं अटाने पे ना रहें और यहाँ पे कहीं सुरक्षित जगह पे रहें, जिससे यहाँ पे जानवरों का खतरा बना रहता है। जंगल के किनारे ये बना हुआ है गौशाला। तो आप देख तो आप देख सकते हैं हम इस समय उपस्थित हैं बैबहा मुन्नू सिंह। यहाँ पे गौशाला बना हुआ है। यहाँ जानवर 140 जानवर हैं लगभग में यहाँ पे। और यहाँ पे जो है जानवरों की हम आपको व्यवस्थाएं दिखाते हैं और यहाँ के जो है आपको दिखाते हैं जानवरों को जो चारा उपलब्ध हो रहा है उसके भी दिखाते हैं और क्या-क्या इसमें मिल रहा है उसको भी हम आपको दिखाने का प्रयास करेंगे कि यहाँ पे क्या-क्या व्यवस्थाएं हैं और क्या-क्या जानवरों को यहाँ पे प्राप्त हो रहा है। जैसा कि आप लाइव तस्वीरों में देख सकते हैं यहाँ पे ये भूसा आया हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि ये जानवरों के लिए भूसा आया हुआ है। और आइए हम नज़दीक से दिखाते हैं ये भूसा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो ये जानवरों के लिए भूसा आया हुआ है। और या इसमें भैया इधर आ जाओ, इसमें दाना उना,
दाना आता है रोज।
अच्छा पहले अपना नाम बताओ।
जहेंदर।
ये बताओ यहाँ पे जो जानवर है उनको ये भूसा ही सूखा ढीला जाता है, दाना आता है?
नहीं दाना भी आता है।
क्या आता है दाने में?
दाना यही मशीन का वो पालिश।
अच्छा पालिश आती है।
हम्म।
ये 140 जानवर जो हैं इनके लिए कितनी आती है पालिश?
आती है एक बोरी रोज।
एक बोरी रोज आती है।
हाँ।
कौन लाता है ये?
वो प्रधान जी।
प्रधान जी लाते हैं। और, और यहाँ पे कोई व्यवस्थाएं उपलब्ध हैं जो जानवरों के लिए कुछ और दाने के रूप में आता है?
दाना आवत है और ना आवत है हरा चारा डारा उरा जाते है। अब हरा चारा है नहीं जो टाइम में यहाँ।
हम्म, हम्म, इस टाइम तो ये जो खेत पड़ा हुआ है ये इसी गौशाले का है ना?
हाँ। हाँ गौशाला करा है इसमें चारा बोआ जाई है। हाँ।
अच्छा, कितना है ये?
जो यहाँ पर यहाँ है करीबन डेढ़ एकड़ है जो चारा वाला।
डेढ़ चारा के लिए।
हाँ हाँ।
तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है ये खेत भी पड़ा हुआ है चारा बोने के लिए गौशाले का। और यहाँ पे जो है पालिश उलिश आती है इनको जो भूसे में डाली जाती है और जानवरों को खिलाया जाता है। तो हम आपको दिखाते हैं यहाँ की जो जानवर हैं उनका हम लाइव तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। जैसा कि आप लाइव तस्वीरों में देख सकते हैं कि यहाँ पे जानवर 140 जानवर यहाँ पे अभी उपलब्ध हैं और लगातार इनको जो है यहाँ पे देख रेख की जाती है। यहाँ पे जो तीन लोग लगाए गए हैं इन जानवरों को देखने के लिए और वो लगातार यहाँ पे देख रेख करते हैं। अच्छा दादा, एक ये जानकारी दो, ये इसमें जो गौशाले के जो कि यहाँ पे हम आपको गोदाम दिखाते हैं कि यहाँ पे जो भूसा भरने के लिए ये गोदाम बनाई गई है उसका हम आपको लाइव तस्वीरें दिखाते हैं किस तरह से यहाँ पे जो है भूसे की व्यवस्था की गई है।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है टीन डाली गई है और यहाँ पे जो है भूसा इसमें भरा जाता है। लाइव तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पे जो है देख रेख की जाती है, भूसा भरा जाता है। समस्या एक उत्पन्न तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है जानवरों के लिए जो पानी की व्यवस्थाएं बनाई गई हैं और यहाँ पे जो है धूप कम होने के कारण यहाँ पे जो देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है जो टुल्लू मोटर यहाँ पे लगाया गया है और पानी की व्यवस्थाएं की जा रही हैं जानवरों के लिए। यहाँ पे जो है हाउज टाइप में बनाया गया है जिससे यहाँ पे जानवर जो है यहाँ जितने भी 140 जानवर हैं वो यहाँ पे आराम से पानी पी सकें और यहाँ पे जो है सुविधाएं जितनी भी हैं।